सती सामकी माता बंजारा समाज मैला बाउदेशयो संस्ता नाकपूर के और से संता सिवालाल महाराज की 281 जैनती के आउसर पर पैदल यात्रा निकाली गई सती सामकी माता बंजारा समाज मैला बाउदेशयो संस्ता नाकपूर के और से संता सिवालाल महाराज की 281 जैनती के आउसर पर पैदल यात्रा निकाली गई नाकपूर परिशर के छोटे छोटे तांडा बस्ती से हजारों अनुयाई मौजूद थे वसंतरों नाइक चोग से निकली ये सेवालाल महाराज की जांकी निकाली गई सन 1749 में आंद्रप्रदेश में सेवालाल महाराज का जनम हुआ सेवालाल महाराज दूर दृष्टी के जानकार थे उनका दृष्टी कोन वज्ज्यानी था अपने विचार से और कुरूती से सारे भारत वर्ष का उन्होंने एकता का और परिवर्तन का संदेश दिया सन्त सेवालाल महाराज एक विचार धारा प्रचलित है जान जो सान जो पचन मान जो इस कारेक्ट्रम के बारे में अद्देश्य जैस्रिरा ठोड सचिवन नलीनी पवार और डॉक्टर पुनो चवान इन्होंने इन विचें समक्ष जानकारी दी सन्त सेवालाल महाराज की 211 सीवी जैनती है और उनका जनम आंध्रप्रदेश में हुआ था लेकिन वो रसद पउचाने की हिसाब से पुरे भारत भर और पुरे देश जग में घुमते थे और जहां जहां जाते थे उनका अईरुवेदिक नॉलेज बहुत अच्छा था और बहुत शुर उन्होंने मुगलों से भी लड़ाई की और निजाम से भी लड़ाई की और बहुत योद्य थे हुआ इसलिए है कि अपनी हमारा समाज गरीब है अरो समाज गरीब है तो सबको आभी जो फैसलेटिये गवर्मेंट की मिलना चाहिए ना सबकी गरीब है पड़ेली के परे उनको थोड़ा सा गोर्मेंट सरकार के तरफ से मदब महीं मिल रही है वो मिलना चाहिए बस यह हमारी अपेक्षा है सबकी अपनी है नाइंटी परसेट काम हो गया है थोड़ा सा सरकार ने जो दस परसेंट रहे गया है उसके तरफ धान्द से जल्दी से जल्दी करें बस इतना ही सरकार से हमती कहना है और एकट एकटिद करने के लिए आपारे पास कोई भी समझ भवन नहीं है अब यहां से बचद भवन तक जाने वाले हैं जैस्श वाला वासंद्रा नाइक चोक से तो बचद भवन तक हमारी रैली जा रही है अबी यह चोका नाम है वसंद्रा नाइक चोक नागपूर के जिरुमाई से कैमरे परसन सुवाश के साथ संजय मीरे इनबी से नियूज नागपूर